Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखिए फिर से 2023 का डिटेल्स रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आ गया है जीडीएस, जिसे हम लोग ग्रामीण डाक सेवक कहते हैं। और पदों की संख्या देखें आप, इतने सारे पदों पर वैकेंसी निकली है और मैंने आपको थंबनेल में पचास हज़ार लगाया है, तो बिल्कुल ये पचास हज़ार के लगभग ही वैकेंसी है। अभी इसमें बढ़ोतरी होनी है, ये इंटरनल न्यूज है और ये तय है। आप देख लें किस कैटेगरी में कितनी सीटें, जनरल के लिए इतनी है अट्ठारह हज़ार एक सौ बाईस, ओबीसी के लिए आठ हज़ार दो सौ पचासी, एससी के लिए छः हज़ार बीस, इसी प्रकार एसटी के लिए चौंतीस सौ छिहत्तर, ईडब्ल्यूएस के लिए उनचालीस पचपन, पीडब्ल्यूडीए के लिए जो डिसेबल्ड हैं उनके लिए है ये सब दो सौ बिरानवे, पीडब्ल्यूडीबी के लिए दो सौ नब्बे, इसी प्रकार पीडब्ल्यूडीसी के लिए तीन सौ बासठ, पीडब्ल्यूडीडीई के लिए सतासी। और पूरा ये डिटेल नोटिफिकेशन देखें, सत्ताईस जनवरी है आज साथियों, और आज सत्ताईस जनवरी का ही ये नोटिस है। साथियों मैं इस पोस्ट को इसलिए रिक्रूटमेंट करूंगा क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके पारिवारिक में आर्थिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं होती है, परिवार में उनके जो पेरेंट्स होते हैं वो उनको पढ़ाने में सक्षम नहीं होते हैं, लेकिन वे टैलेंटेड होते हैं बंदे। तो वैसे बंदों के लिए, वैसे स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी शानदार अवसर है ये, क्योंकि आप एक तरह से कैसे अर्निंग भी कर सकते हैं, अच्छी खासी आपकी अर्निंग भी हो जाएगी और आप अपने जो आपका गोल है, एम्बिशन है, बड़ा गोल है, वहाँ भी आप अचीव कर सकते हैं। और इसके साथ ही अगर आप यहाँ पे योगदान कर लेते हैं, तो अगर आप जीडीएस में योगदान करते हैं तो यहाँ भी पोस्ट ऑफिस में भी डिपार्टमेंटल एग्जाम देकर आप जो प्रत्येक तीन तीन साल में आयोजित होता है, आप अच्छे बड़े पोस्ट में, अफसर पोस्ट तक में भी पहुँच सकते हैं, जहाँ पे बिल्कुल रॉयल लाइफ आपकी हो जाएगी। एक बार आप किसी तरह यहाँ पे घुस जाते हैं और आप में टैलेंट है तो आप यहाँ भी बहुत आगे जा सकते हैं। तो इसीलिए मैं सभी मिडिल क्लास फैमिली के वैसे स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगा कि आप अगर इस तरह से बिलोंग करते हैं और आपको लगता है कि हमको अब सेल्फ डिपेंड हो जाना है, तो और आप बिल्कुल कम समय में भी सिर्फ योग्यता मैट्रिक पास है, मतलब आप सिर्फ कह सकते हैं कि एकदम जीवन के आरंभिक समय में ही जॉब में चले जाते हैं। तो जीवन का आरंभिक समय में अगर योगदान कर लेते हैं तो आपका वैसे भी डिपार्टमेंट में जो एग्ज़ाम देने का अवसर आपको बहुत ज़्यादा बार मिलेगा और लाइफ में आप एग्ज़ाम देते थे इनके इस जो डाक ग्रामीण डाक सेवक का भी आप जो अप्लाई करेंगे, इसके माध्यम से डाक विभाग के अफसर तक भी आप पहुंच सकते हैं। और जो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होता है उसमें काफ़ी डिपार्टमेंट के लोगों को छूट भी दी जाती है, जबकि अदर जो बाहरी होते हैं स्टूडेंट्स उनको लिए एग्ज़ाम टफ होता है, और जो इंटरनल एग्ज़ाम होता है, सीमित परीक्षा होता है, वहाँ एग्ज़ाम ज़्यादा टफ भी नहीं होता है। तो चलिए देख लेते हैं आगे डिटेल क्या है। रजिस्ट्रेशन जो है सबमिट करने का आपका, यानी ऑनलाइन आवेदन करने का डेट है सत्ताईस जनवरी, यानी आज ही से शुरू हो गया है, सोलह फरवरी 2023 तक दिया गया डेट। इसमें जो पद हैं आपका बीपीएम और एबीपीएम, यानी बीपीएम हो गया ब्रांच पोस्ट मास्टर, एबीपीएम हो गया असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर। और सैलरी में थोड़ा सा अंतर है दोनों का। यहाँ देखिए बारह हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी है और एबीपीएम को दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर है। यहाँ पे एक चीज़ आप देख लें, ये मैंने कहा है परमानेंट, ये परमानेंट ही है, लेकिन क्या कर रहा है जीडीएस और holder of a civil post, civil post करता है hold, but they are outside, ये outside the regular, outside the regular यहाँ लिख रहा है रेगुलर के आउटसाइड है, लेकिन जितने भी लोग, जितने भी लोग बीपीएम में ज्वाइन किए हैं उनसे पूछिए कितने दिनों से कर रहे हैं। यहाँ पे आपका आउटसाइड ऑफ द रेगुलर लिखा है, लेकिन यहाँ पे जो एक्ट दिया है इस एक्ट के तहत रूल्स 2020, इसमें ये साफ-साफ आप अगर इस रूल्स को जानेंगे तो आपका पोस्ट जो बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी है उससे पैरेलल पोस्ट है, लेकिन ये भी परमानेंट है, इसमें आपको बीच में हटाया नहीं जाएगा। ये आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। अगर आप चले गए तो आप रिटायर हो के निकलेंगे, अगर आप में योग्यता है तो बहुत आगे जाकर आप रिटायर होंगे, बहुत उच्च पदों पर भी आप जा सकते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पे ये कह रहा है जॉब, यानी बीपीएम मैंने पहले कहा ब्रांच पोस्ट मास्टर होता है, तो क्यों इस पद को क्रिएट किया गया, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी गई है, उस पर हम लोग को नहीं जाना है। इसके अलावे असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए एबीपीएम, यहाँ पे एज लिमिट, एज लिमिट पे हम लोग बात कर लेते हैं। मिनिमम जो एज है साथियों वो अठारह साल है और मैक्सिमम चालीस साल, यानी अठारह से चालीस साल के बीच के लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावे अगर आप S C, S T, O B C या कह सकते हैं पी डब्ल्यू डी में डिसेबिलिटी ग्रुप में आते हैं तो आपको इतने इतने सालों का एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, जो सामने आपको दिख रहा होगा, है ना। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको पाँच साल, अगर आप ओ बी सी हैं तो आपको तीन साल, ई डब्ल्यू एस को नहीं दिया जाएगा। और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को देखिए दस से लेकर पंद्रह साल तक रिलैक्सेशन का लाभ दिया जाएगा। यहाँ पे कह रहा है कि आपका आगे हम लोग देखेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, बस सेकेंडरी लेवल, यानी आपका बस योग्यता मैट्रिक पास है, टेंथ स्टैंडर्ड योग्यता रखी गई है, ठीक है। और अदर क्वालिफिकेशन में आपके पास ये नॉलेज होना चाहिए, इसके लिए आपको एक कह सकते हैं घोषणा पत्र भी भरना है, उसे भी आपको करना होगा। नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आपके पास है, नॉलेज ऑफ साइकिलिंग होनी चाहिए, साइकिलिंग में बाइसिकल भी हो सकता है, बाइक भी हो सकता है। और इसके बाद एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, ये तीन एडिशनल क्वालिफिकेशन आपको रखा गया है, ये आपको आनी चाहिए। और ये ऐसा कोई नहीं है जिसके पास ये सारा एलिजिबिलिटी नहीं रहता है, ठीक है। तो इसमें आपको टेंशन नहीं लेना है। अप्लाई जो करना है आपको, ये जो लिंक दिया गया है इसी लिंक पे आपको अप्लाई करना है।
इसी लिंक पे। और सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा, तो देखिए सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा यहाँ पे सिस्टम जनरेटेड मेरिट बनेगा। The applicants will be shortlisted for engagement on the basis of system generated merit list. और ये सिस्टम जनरेटेड मेरिट लिस्ट किस आधार पर बनेगी, यानी आपका टेंथ का जो मार्क्स है उसके आधार पर बनेगी। टेंथ का मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरिट लिस्ट बनेगा और जिस राज्य में जितने पद हैं उसी के अनुसार आपको इंटरव्यू भी नहीं लिया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा और इसकी सूचना भी आपको मिल जाएगी। तो इसकी सूचना आपको कैसे मिलेगी, तो देखिए इसकी सूचना आपको मिल जाएगी एसएमएस के थ्रू या आपके मेल के थ्रू। यहाँ पे मैंने इसे upon declaration of the result the shortlisted applicants will be informed and called for document verification. Shortlisted candidate को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा थ्रू एसएमएस। आपके जो नंबर दिया जाएगा उस पर एसएमएस आएगा on his her registered mobile number या ईमेल पर आपको मैसेज चला जाएगा। इसके अलावा यहाँ अगर आप किसके बुलाए सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए, और आपको पंद्रह दिन का समय दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे आगे आप देखेंगे तो कह रहा है कि आपको दस दिन का ही समय दिया जाएगा, ठीक है, दस दिन का ही समय दिया जाएगा, लेकिन पाँच दिन फाइव मोर डेज वो जनरेट किया जाता है सिस्टम से एक्स मतलब एक्सटेंड के लिए, यानी आपको दस दिन के अंदर ही सारा डॉक्यूमेंट देने का प्रयास करना चाहिए। पंद्रह दिन लास्ट है, इसके बाद फिर आपका कह सकते हैं आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसमें ये भी कह रहा है कि आप यहाँ पे इस लाइन को पढ़ेंगे, no further list of shortlisted applicants will be issued after thirty June two thousand twenty three, यानी तीस जून दो हज़ार तेईस के बाद कोई लिस्ट नहीं दिया जाएगा शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का। Applications pending after this date shall not be considered for engagement, यानी इस डेट के बाद आपका कोई भी कह सकते हैं कि लिस्ट नहीं दिया जाएगा। आप अगर उम्मीद करेंगे तो वो बेवकूफ़ी होगी आपकी। यानी एक तरह से कह सकते हैं कि तीस जून तक सभी कुछ फाइनल हो जाना है, ज़्यादा समय भी नहीं लिया जा रहा है। इतनी बड़ी वैकेंसी और इतने कम समय में इसे अंतिम रूप से पूर्ण कर लिया जाएगा। तो आपके पास शानदार अवसर है साथियों। इसी प्रकार ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी आती है, उसकी सबसे पहले सूचना पाने के लिए समुचित गाइडलाइन का हमारे चैनल से जुड़े रहें। इसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। ऑल बटन को प्रेस करें ताकि वीडियो अपलोड करते आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हर एक सूचना से रूबरू हो सके। धन्यवाद, थैंक यू.